इस्राइल और हमास के बीच गाजा में युद्ध चल रहा है जहां इरान समर्थित लेबनान का हिजबुल्ला समू हमास के पक्ष में खड़ा है हर दिन लेबनान से दरजन भर से ज्यादा रॉकेट मिसाइले और ड्रोन इसराइल या फिर इसराइली कबजे वाले इलाकों पर दागे जा रहे हैं इस से मिडली इस्ट में तनाव थमने का नाम नहीं ले रहा हिजबुल्ला इसराइली बलो की कमर तोड़ने में लगा हुआ ह हिजबुल्ला के हमलों से इसराइल कई फ्रंट पर युद्ध लड़ने को मजबूर हो गया है लिबनान की तरफ से हिजबुल्ला के हमलों का जवाब देने के लिए इसराइली डिफेंस फोर्स यानि की आईडियफ ने भी मोर्चा संभालते हुए जवाबी कारवाई की है हिजबुल्ला ने इसे एर स्पेस का उलंगन मानते हुए एक कारवाई की है माना जा रहा है कि हिजबुल्ला ठिकानों की परताल के लिए इसराइली जेट्स गश्त लगा रहे थे इस दोरान वो हिजबुल्ला लड़ाकों के निशाने पर आ गए इसके बाद तुरंत हिजबुल्ला ने अपने ताजा बयान में जिक्र किया कि उसकी एर डिफेंस यूनिट ने मुस्तैदी दिखाई जिससे समय रहते दक्षिन में इसराइली लड़ाकों विमानों पर मिसायले दागी गई इससे इसराइल को पीछे हट ने और लेबनानी फिलिस्तीनी सीमा से पीछे जाने के लिए मजबूर होना पड़ा प्रतिरोध ने बुद्वार देर रात तक कई ऑपरिशन भी चलाए जो अगले दिन तक जारी रहे लड़ाकों ने बिरकेट रिशा मिलिटरी साइट पर हमला किया है दावा है कि सीधे हमले में स्पाइवेर को निशाना बनाया गया जिसे सटीक हमले में खत्म कर दिया गया लड़ाकों ने कबजे वाले लेबनानी शीबा फार्म्स में रूइसत अलकरन मिलिटरी साइट पर भी हमला किया है इस दोरान रॉकेट हतियारों से जम कर गोली बारी की गई इस से टारगेट पर सीधा हमले का दावा किया है प्रतिरोध ने इसराइली सेना के काफिले पर भी हमला करने का दावा किया जो आल मिली किया मिलिटरी साइट में घुज गया था बताया जाता है कि लड़ाकों ने पहले घात लगा कर इसराइली बलो की गतिविद्यों पर नज़र रखी इसके बाद तारगेट के नजदीक आते ही काफिले पर तोब खाने और रॉकेट आर्टिलरी के गोले दाग दिये गड़ाकों ने हनीता मिलिटरी साइट पर भी तोब खाने से हमला करने का खुलासा किया है जहां काफी नुकसान की संभावना जताई गई है हिजबुला के ताबर तोड हमलों की इसराइली रक्षा बलों ने भी पुष्टी की है IDF के मुताबिक माउंट डोव इलाके पर लेबनान के रॉकेट हमले से एक सैनिक गंभी रूप से घायल हुआ है माउंट डोव में कई सैन ने अड़े हैं जहां पर कई प्रोजेक्टाइल्स दागे गए थे केरिट शमोना इलाके में लेबनान से करीब 15 रॉकेट लाँच किये गए थे इससे पहले लेबनान से गलीली पनहंदेल पर रॉकेटों की बॉच्छार की गई थी कुछ रॉकेट्स को आयरें डोम ने इंटरसेप्ट कर लिया था उत्री इसराइल पर कई ड्रोन हमले हुए जिसने माउंट मेरोन इलाके को प्रभावित किया जबकि अन्ने को रोग दिया गया हिजबुला के हवाई हमलों के चलते लेबनान बॉडर के पास उत्री इलाकों में दिन में कई बार रोकेट और ड्रोन अलर्ट साइरन बजते रहे महीं आईडियफ के अनुसार लेबनान के हमलों का इसराइली बलों ने भी करारा जवाब दिया सैनिकों ने तोब खाने के साथ लॉंचिंग साइट पर गोली बारी की लड़ाकों विमानों ने कफरहाम में हिजबुला रोकेट लॉंचर आयतराकशब में बुनियादी धाचे और खियाम में उब्जर्वेशन चौकी पर हमला किया है आईडियफ ने बताया कि दक्षणी लेबनान के टालूसे में हिजबुला लड़ाकों के ठिकानों पर ड्रोन हमला किया गया जहां से इसराइल की ओर रोकेट लॉंच किये जा रहे थे इसराइली बलो ने अपने जेट्स से दक्षणी लेबनान की एक इमारत पर भी एर स्ट्राइक करने का दावा किया है जिसका इस्तिमाल लेबनान से इसराइल पर रोकेट दागने के लिए होता था